दोस्तों, गर्मी का सीज़न आ गया है और इस टाइम पर बिजली की कटौती बहुत ही ज़्यादा होती है। इसका कारण यह होता है कि ये जो जहाँ से हमारी बिजली आती है वहाँ पर ओवरलोड होने के कारण वहाँ पर कई सारे फॉल्ट आ जाते हैं बार बार, जिसके कारण बिजली कटौती होती है। तो इस बिजली कटौती से हमें बहुत ही प्रॉब्लम होती है। तो इसमें सबसे ज़्यादा हेल्प करता है हमारा inverter. अगर आपके पास inverter है तो वो आपको एहसास ही नहीं होने देगा कि आपके यहाँ बिजली कितने टाइम के लिए गई, आपको कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अगर आप भी इस सीज़न inverter लेने की सोच रहे हैं या आप इस सीज़न में inverter लेना चाहते हैं तो आपको क्या उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए जिससे आप अपने घर के लिए एक अच्छा inverter सिलेक्ट कर सकें, जिससे आगे चल के आपको कोई भी परेशानी ना हो। तो आज हम आपको इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कि आपको अपने घर के लिए कौन सा inverter लेना चाहिए, उसमें क्या खासियत होनी चाहिए। तो इसमें हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर inverter की बात करें तो मार्केट में आपको दो प्रकार के inverter मिलेंगे, एक तो नॉर्मल inverter मिलेगा, दूसरा यूपीएस inverter. तो अगर हम नॉर्मल inverter की बात करें तो जो नॉर्मल inverter होता है वो क्या करता है, जब सप्लाई कटती है तो जो नॉर्मल inverter है वो एक सेकंड से कम के लिए वो जो सप्लाई है सारी सप्लाई को ऑफ कर देता है, उसके बाद वो बैकअप देता है। तो इससे क्या होता है, जो भी आपके उपकरण चल रहे होते हैं वो एक सेकंड के लिए ऑफ हो जाएंगे, उसके बाद दोबारा स्टार्ट होंगे। तो आप सोचेंगे इससे हमें क्या फ़र्क पड़ता है, तो इससे फ़र्क पड़ता है अगर आप जो पीसी है उस पर काम कर रहे हैं या कोई भी आपका उपकरण है तो अगर वो एकदम जर्क पड़ता है तो वो भी ख़राब हो सकता है। और अगर आप पीसी पे काम कर रहे हैं तो आप कोई भी फाइल है वो बना रहे हैं तो जैसे ही आपका जो पीसी है वो ऑफ होगा तो जो आपका फाइल है वो भी आपकी बंद हो जाएगी, फिर आपको दोबारा काम स्टार्ट करना पड़ेगा। तो इसीलिए आपको ये जो नॉर्मल inverter है इसको सेलेक्ट नहीं करना है। और दूसरी बात करें यूपीएस inverter, तो यूपीएस inverter क्या होता है कि जब भी यहाँ पर आपके यहाँ कोई भी बिजली है जब कट होती है और कोई भी उपकरण आपका चल रहा है तो उस पर बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, उसकी सप्लाई बिल्कुल भी ऑफ नहीं होगी। जैसे ही बिजली कट होगी हाल के हाल ही वहाँ पर जो आपका यूपीएस inverter है वो बैकअप देना स्टार्ट कर देगा, आपका कोई भी उपकरण है वो ऑफ भी नहीं होगा। तो इससे आपको हमेशा याद रखना है, आपको नॉर्मल inverter नहीं लेना है, आपको यूपीएस inverter लेना है। इसकी कीमत थोड़ा फ़र्क होगा इसमें, तो आपको याद रखना है कि आपको यूपीएस inverter सेलेक्ट करना है। यूपीएस inverter में भी आपको तीन प्रकार के inverter मिलेंगे, एक तो स्क्वायर वेव inverter, एक मॉडिफाइड साइन वेव inverter, एक प्योर साइन वेव inverter.
तो आपको इसमें से कौन सा लेना है? अगर बात करें स्क्वायर वेव inverter की, तो जो स्क्वायर वेव inverter होता है वो क्या करता है, जो आपकी बिजली घर में आती है उसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है वो साइनोसोडियल होती है, तो वो इस प्रकार से चलती है। लेकिन जो स्क्वायर वेव inverter होता है तो वो क्या करता है, स्क्वायर में चलता है, उसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो स्क्वायर में होती है। तो इससे क्या होता है, जब ये बिजली कटती है तो जो inverter है कुछ साउंड भी करता है, और उसके बाद जो आपके फ़ैन वगैरह होते हैं, जो भी उपकरण होते हैं वो कुछ साउंड भी करते हैं जब चलते हैं, inverter से चलते हैं। और ये जो उपकरण है वो ख़राब होने की भी ज़्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि जो उपकरण होते हैं वो साइनोसोडियल फ्रिक्वेंसी पे आधारित बनाए जाते हैं। लेकिन जो inverter होता है वो स्क्वायर वेव फ्रिक्वेंसी जब आपको देगा तो वो जो उपकरण है वो सही से वर्क नहीं करेंगे, इससे उसको ख़राब होने के भी चांसेस रहते हैं। तो इसीलिए आपको जब भी आप कोई भी फ़ैन वगैरह की वारंटी मिलती है तो अगर वो inverter से चली हो, अगर आपका फ़ैन inverter से चल रहा होता है तो वो उसकी वारंटी भी ख़त्म हो जाती है। तो आपको याद रखना है, आपको स्क्वायर वेव inverter नहीं लेना है। तो इसके बाद अगर बात करें मॉडिफाइड साइन वेव inverter की, तो जो हमारा स्क्वायर वेव inverter था उसमें कुछ मॉडिफाई किया कुछ समय बाद, और कोशिश की गई कि इसको हम साइन वेव में परिवर्तन कर पाएँ, लेकिन ये थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ा, लेकिन पूरी तरह से ये भी कारगर साबित नहीं हुआ, इसमें भी कुछ ना कुछ कमी रह गई। तो इसके बाद आता है हमारा प्योर साइन वेव inverter. तो इसके बाद जो मॉडिफाइड साइन वेव inverter था उसमें और मॉडिफिकेशन किया गया और उसके बाद हमें प्राप्त हुआ प्योर साइन वेव inverter. तो ये प्योर साइन वेव inverter क्या करता है, जो भी हमारी बिजली घरों में आती है, जिस फ्रिक्वेंसी से आती है उसी फ्रिक्वेंसी से जो हमारा प्योर साइन वेव inverter है वो उसी फ्रिक्वेंसी से सप्लाई को आउटपुट में देता है। तो इससे क्या होता है, हमारा कोई भी उपकरण है वो ना तो साउंड करता है और ना ही वो ख़राब होने के उसके ज़्यादा चांस रहते हैं, क्योंकि आपको जो उपकरण है वो जिस फ्रिक्वेंसी के लिए बना है वो inverter भी वही फ्रिक्वेंसी आपको प्रोवाइड कर रहा है। तो जो उपकरण है वो नॉर्मल तरीके से वर्क करेंगे, उसमें कोई भी साउंड नहीं होगा और ना ही उसके ख़राब होने के चांसेस रहेंगे। तो अब आपको पता चल गया है कि आपको यूपीएस inverter लेना है और उसमें भी आपको प्योर साइन वेव inverter लेना है। तो अब बात करें कि आपको अपने घर के लिए कितना बीए का inverter लेना है। तो जब भी आप inverter ख़रीदने की सोच रहे हैं तो आपको ये डिसाइड कर लेना है कि आपको उस inverter से क्या-क्या चलाना है। जब लाइट आपकी कटती है तो उसके बाद आपको inverter से कितने उपकरण चलाने हैं और उनका वाटेज कितना होने वाला है। तो मान लीजिए आपके घर पर कई तीन रूम हैं और उसमें फ़ैन लगे हुए हैं, तो आपके तीन फ़ैन हो गए। और मान लीजिए आपके यहाँ पर सारे एलईडी बल्ब लगे हुए हैं, तो आपके नौ वाट के छः एलईडी बल्ब हैं जो आपके घर की रोशनी के लिए inverter पे आपको चलाना है। और उसके बाद आपको टीवी भी inverter पे चलानी है और जो भी आपके मोबाइल चार्जर्स हैं, जब भी लाइट नहीं रहती तो आपको वो भी चार्ज करना है। और मान लीजिए आपका जो भी मंदिर वगैरह है उसमें भी कोई डेकोरेशन लाइट लगी है, वो भी आपको inverter से चलाना है।
तो आपको सबका इसका वाटेज पहले निकालना निकालना होगा। तो जो आपके फ़ैन होते हैं वो सत्तर से अस्सी पर जो वाटेज के होते हैं तो आपको पचहत्तर मान लेंगे हम। तो पचहत्तर वाट के आपके तीन फ़ैन हो गए और नौ वाट के आपके एलईडी बल्ब हैं, जो कि छः एलईडी बल्ब हो गए हैं। और टीवी की बात करें तो ये मान लीजिए अगर आपकी एलसीडी टीवी है जो कि बयालीस तैंतालीस जो इंच की आती है, उसका जो वाटेज होगा वो अस्सी वाट के करीब रहता है। और अगर आप मोबाइल चार्जर की करें तो आप मान लीजिए बीस वाट मान लीजिए अगर आपके एक दो मोबाइल हैं, कोई दस वाट का भी होता है, कोई अठारह वाट का भी चार्जर होता है, तो आप बीस वाट मान सकते हैं। और अगर बात करें जो मंदिर की डेकोरेशन लाइट वगैरह है, बीस वाट आपको उसका मान लेना है। तो अगर आप इसका पूरा वाटेज को कैलकुलेट करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये अगर आप जो पचहत्तर वाट का जो फ़ैन है, तीन फ़ैन होंगे तो ये आपके 225 वाट के हो जाएंगे। और जो बल्ब है वो 54 वाट के ये बल्ब हो जाएंगे, जो छः बल्ब हैं। और 80 वाट आपका टीवी का हो गया, 20 वाट आपका ये मोबाइल चार्जर का होगा, मंदिर का 20 वाट हो गया। तो ये टोटल करेंगे तो आपका थ्री डबल नाइन आ जाएगा वाट इसका। तो आप इसको 400 वाट मान सकते हैं। तो मान लीजिए हमारा जो घर का लोड है वो 400 वाट हो गया है। तो इस 400 वाट में आपको 25 परसेंट सेफ्टी फैक्टर और ऐड करना है। जैसे कोई भी उपकरण होता है वो जब भी स्टार्ट होता है तो जिसकी जो वाटेज होती है उससे ज़्यादा वो जो इलेक्ट्रिसिटी है वो कंज्यूम करता है, ज़्यादा वाटेज लेता है स्टार्टिंग में। तो आपको 25 परसेंट एक्स्ट्रा इसका सेफ्टी फैक्टर लेके चलना चाहिए। तो इलेक्ट्रिकल में ये हमेशा लिया जाता है। तो आप इसको अगर 25 परसेंट करेंगे तो इसका जो परसेंटेज निकलेगा तो आपके 100 आ जाएगा। यहाँ पर 25 परसेंट अगर 400 का आप 25 परसेंट निकालेंगे तो आपका 100 आ जाएगा। तो अभी आपकी 400 वाटेज था तो यहाँ पर 100 और ऐड होगा तो ये यहाँ पर 500 वाट हो जाएगा। तो इसके बाद आपको इसमें एक और चीज़ ऐड करनी है, वो है पावर फैक्टर। अगर आपको पावर फैक्टर आपके घर का पता है तो ठीक है, नहीं पता तो आप इसको पॉइंट एट मान सकते हैं और इसको ऐड कर सकते हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, जो आपका वाटेज था 500 वाटेज था तो उसको सिंपली डिवाइड कर देना है पॉइंट एट से। तो इसमें क्या है, जब 500 वाट आपका है और उसको आप जब भी आप पॉइंट एट से डिवाइड करेंगे तो आपका 625 वाटेज इसका निकल के आ जाएगा। तो ये आपका इतना वाटेज है वो घर का लोड निकल के आ गया है। इसके आधार पर आपको अब inverter को परचेस करना है। तो इसके बाद आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि जो हम inverter ख़रीदते हैं वो बी ए रेटिंग में रहते हैं, वोल्ट एम्पियर रेटिंग में रहते हैं, लेकिन हम उसको वाटेज में कैसे कन्वर्ट करें, कैसे सिलेक्ट करें कि हमें कौन सा बी ए का inverter लेना है। तो अगर बात करें कि जो inverter होता है तो उसमें आपको जब भी लेने जाते हैं तो आपको ये देखना है कि उसकी इफ़िशियंसी कितनी है। जो भी आप inverter परचेज़ कर रहे हैं उसकी इफ़िशियंसी क्या है। जो भी inverter होते हैं वो 60 से 90 परसेंट इफ़िशियंसी वाले होते हैं।
तो आपको ये देखना है कि कितनी इफिशियंसी का आपका inverter है। तो मान लीजिए आपका जो inverter सेलेक्ट कर रहे हैं उसकी जो इफिशियंसी है वो 90 परसेंट है। तो इफिशियंसी का मतलब होता है कि जो भी आपका inverter है उसने आपकी जो भी चार्ज करने में जो भी इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम किया है तो उसके बाद वो आपको उसका 90 परसेंट ही रिटर्न देगा और जो 10 परसेंट था वो उसमें लॉस हो जाएगा। तो इसकी ये एफिशिएंसी हो गई है। तो इसीलिए आपको मान लीजिए आपने 90 परसेंट इफिशियंसी वाला inverter को सिलेक्ट किया है तो आपको अपने घर का लोड जो होता है उसमें आपको इसमें डिवाइड कर देना है पॉइंट नाइन से। तो सिंपली आपको जो आपका वाटेज था वो 625 था और इसमें आपको 90 परसेंट इफिशियंसी वाला inverter आपने चूज़ किया है तो आपको सिंपली क्या करना है, पॉइंट नाइन से 625 वाट को डिवाइड कर देना है, भाग दे देना है। तो आपका जो वाटेज निकल के आ जाएगा वो six nine four B A आ जाएगा। तो ये आपका बी ए रेटिंग में आ जाएगा। तो आपको अब inverter इसमें सेलेक्ट करना है। तो आपके कैलकुलेशन के हिसाब से तो बी ए रेटिंग का inverter आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको 700 बी ए का inverter मिल जाएगा मार्केट में, तो आप वो परचेस कर सकते हैं। या अगर आपके पास 700 बी ए का inverter नहीं मिल रहा है तो उससे नियर बाई जो भी आपका बी ए रेटिंग का inverter मिल रहा है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो एक, एक याद रखें, आपको ज़्यादा बी ए का inverter नहीं लेना है, नहीं तो आप सोचें नौ, नौ सौ बी ए का ले लें या ग्यारह सौ बी ए का लेना है, ऐसा नहीं करना है। जो आपका कैलकुलेशन आ रही है उसके नियर बाई जो भी आपका बी ए रेटिंग का inverter होगा आप वो उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जब भी आप मार्केट जाएं और दुकानदार से आपको सिंपली एक ही चीज़ बोलना है, हमें सेवन बी ए का pure sine wave U P S inverter लेना है, अगर आपके पास कोई अवेलेबल हो तो आप उसको दिखाएं। तो अगर दुकानदार क्या होता है कि कोशिश करता है कि उसको जिसमें ज़्यादा कमीशन होता है वो आपको उसके बारे में ज़्यादा उसकी अच्छाइयाँ आपको बताएगा, आपसे बोलेगा इससे अच्छा तो ये है, आप ये ले सकते हैं, ये उससे सस्ता है। तो आपको उसकी बातों में नहीं आना है। आपने जो डिसाइड किया है अगर उसके पास वो inverter है तो आप परचेस करें, अगर नहीं है तो आप उसके यहाँ से परचेस ना करें, दूसरा inverter ना लें। और ब्रांड आप कोई सा भी चुन सकते हैं, आपको ब्रांड सारे अच्छे मिल जाएंगे। क्या ही आपको अच्छे ब्रांड का पता होगा तो आप कोई सा भी ब्रांड सेलेक्ट कर सकते हैं, वो आपको खुद करना है। तो अब बात करते हैं कि आपको अपने घर के लिए battery कौन सी लेनी है और कितने AH की लेनी है। तो बात करें कि मार्केट में आपको दो प्रकार की battery देखने को मिलेगी, एक तो फ्लैट प्लेट battery मिलेगी, दूसरी आपको ट्यूबलर battery मिलेगी। तो आपको फ्लैट प्लेट battery नहीं लेनी है, आपको ट्यूबलर battery लेनी है, क्योंकि इसकी बहुत सारी अच्छाइयाँ हैं जो आपके घर के लिए यूज़ के लिए होती हैं। तो आपको ट्यूबलर battery ही लेनी है और इसकी जो जो कॉस्ट है वो थोड़ी आपको ज़्यादा देखने को मिल सकती है, लेकिन आपको इसमें बहुत सारी खूबियाँ भी मिलेगी। तो आपको ट्यूबलर battery ही लेनी है।
तो इसके लिए आपको हम किसी और वीडियो में बता देंगे, इसको क्लासीफाई करके बताएंगे कि आपको क्यों ये ट्यूबलर battery लेनी है। ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो इसीलिए हम आपको इसमें नहीं बता रहे हैं, लेकिन आपसे इतना कह दिया है कि आपको जो battery सिलेक्ट करनी है वो ट्यूबलर battery सिलेक्ट करनी है। तो अब बात करें कि आपको कितने AH की battery है वो लेनी चाहिए। आपको कभी भी ज़्यादा AH की battery नहीं लेनी चाहिए। आपको जो भी जितना उसका बैकअप चाहिए उस हिसाब से ही आप battery को डिसाइड करें। तो आपको battery का AH कैसे निकालना है, तो मान लीजिए आपको अपने घर का लोड पहले से पता है कि हमारे जो घर का लोड है जो हमें inverter से चलाना है वो 625 वाट है जो हमने अभी निकाला था। तो आपको सिंपली क्या करना है, 625 वाट लिखना है और उसके बाद आपको बैकअप इसमें कितना चाहिए। तो मान लीजिए आपके यहाँ घर पे जो लाइट है वो थोड़ी ज़्यादा कटती है या कम कटती है, उस हिसाब से आप मान सकते हैं। तो हम मान रहे हैं कि हमारे यहाँ जो बिजली कटती है वो हम तीन घंटा इसमें हमें बैकअप चाहिए कि जब भी हमारी लाइट जाए वो उसके बाद जो तीन घंटे हैं जो भी उपकरण है वो तीन घंटे तक हमारा चल जाए। तो इसके लिए हमने यहाँ पर तीन घंटा लिया है, यहाँ पर बैकअप में आपको तीन घंटा ले लेना है और उसके बाद आपको डिवाइड कर देना है बारह से, क्योंकि जो आपकी नॉर्मली जो battery होती है वो बारह वोल्ट की होती है। अगर आपकी चौबीस वोल्ट की battery है तो आप चौबीस वोल्ट से डिवाइड करेंगे। तो नॉर्मली जो घरों में जो battery होती है वो बारह वोल्ट की होती है, तो आपको यहाँ पर बारह वोल्ट से इसको डिवाइड करना है। तो जब आप इसको 625 से तीन से इंटू करेंगे तो आपको इस यहाँ पर अठारह सौ पचहत्तर आ जाएगा और इसको आपको 12 से डिवाइड कर देना है तो आपका 156.25 AH निकल के आ जाएगा। तो आपको इसके लिए यहाँ पर जो इससे ऊपर वाला AH रेटिंग की जो battery होती है, जैसे यहाँ पर 160 AH की battery मिलेगी, तो आपको इसके लिए आपको 160 AH की battery को ले लेना है। तो ये आपका inverter हो गया और battery हो गई। तो आपको इस हिसाब से इसको कैलकुलेट करना है और उस हिसाब से आपको यहाँ पर battery और inverter को ख़रीदना है। आपको किसी भी की भी बातों में आके अपने घर के लिए inverter नहीं लेना है, आपको खुद से डिसाइड करना है कि आपकी क्या ज़रूरत है और आपको किस लिए ये inverter battery चाहिए है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं और आगे भी इस प्रकार की वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।